Hello everyone, मेरा नाम सुरजानन्द है और Rapid Boom में आप सभी का स्वागत है तो जैसा कि आप सभी को थम्देन से पता चल गया होगा कि हम लोग BPSC का जो आप एक तरह से कह सकते हैं कि जो Crash Course है वो हम लोग करने वाले हैं और ये जो किताब है ये काफी famous, one of the famous institute जो कि द्रिश्ची IS के द् जनाया गया है और इसी किताब को चुनने का मेरा perspective क्या था दोस्तों क्योंकि इसके जो distance learning program है और basically अगर मैं अगर इसके index पर जाऊंगा तो इसमें सारी की सारी चीज़े up to dated होने के साथी साथ और एक बहुत ही अच्छा collection इसका बताया गया है जिसी वैसे मैंने इस किताब क आप लोगों को suggestion कर रहा हूं कि अगर BPSC के लिए जल्दी से किसी किताब को पढ़ना है और उसमें सारी चीज़े अपडेट होनी चाहिए तो ये इस किताब पर जाहिएगा तो चलिए दोस्तों चीज़ों के शुरुआत कराते हैं और basically एक बार मैं इसके index पर बात कर लेता हूं तो starting starting में जो समान्य परीचे हैं कहा population जादा है कहां कम है कहां क्या है कहां क्या है इस हिसाब से question मतलब topic है फिर प्राचे नितिहास है फिर मंदे कालीन है फिर आधुनिक है फिर भागॉलिक यानि कि फिर geographical condition जिसमें जलवायू है मुद्रा है अब वाह क्लाइमेट वग खनीज मिंडल्स फिर अध्योगिक मतलब एट उजक राजय बेवस्था आगया पॉलिटी आगया पंचायती राजय बेवस्था आगया शिक्षा टूरिस्ट कला छेत्र यह जितनी सारी चीज़े हैं दोस्तों आप लोगों को काफी अच्छे सिदिक पिरहा होगा और एक च सारी चीज़े क्लियर हो जाएंगे दोस्तों मैप से सबसे ज़ा सवाल आते हैं मैप को इपर ध्यान देते हैं तो पूर्वी चंपार पहले तो मैप से सबसे पहले कोशन यह आता है कि बिहार कितने राज्यों से बॉर्डर शेयर करता है तो तीन राज्य है उत्राखंड नह करते हैं हैं तो एक-दो 3 4 5 6 से साथ टोटल सात ऐसे राज्य जो की नेपाल से एदार शेयर meet with इहार करते है तो यहा पर सारी पटना है और प्राचीन काल में इसके चार नाम हुआ करते थे पाटले पुत्रा पुश्पपूर, कुसुमपूर, अजीमाबाद इसके अन्य नाम रहे हैं तो अगर नाम को लेकर के भी सवाल आएंगी तो आप लोगों को अब ये छूटना नहीं चाहिए क्योंकि एक पाटल डिगरी, 20 से जो कि उत्तर है, पस्चिम है, ये सारी चीज़े समझ के बाहर है, जैसे साब से ये कम पूछी जाने वाली भी नहीं है, 25 से 27 याद रखिए, 83 से 88 याद रखिए, और 25 से 27 है, 24 से 27 है, ये उतरी का है, यानि नौर्थ का है, और यहाँ पर पूर्वी का है, जो क सबसे बड़ा राज्य है, 13 सबसे बड़ा राज्य है, जो कि हम कह सकते हैं कि 94,163 स्क्वार किलोमेटर है, इसी के साथ ही दक्षिन से उत्तर तक, यानि कि नौर्थ से लेकर के साउट तक इसका जो डिस्टेंस है, वो 345 किलोमेटर है, पूरुफ से लेकर के पश्चिमी तक पुर्व से लेकर के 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 प झील की सीमा से लगें तीन राज्य जो आपका पश्चम बंगाल यूपी है और उसां जहारखंड थ। पस्चम बंगाल जो कि पुर्व में उत्तर परदेश पस्चम में और जहारखंड दकशन में नेपाल उत्तर में है नेपाल इक अलगी कंटरी है कुल भौतकी चेटरफल 2.8% है नेपाल की सीमा से लगे जिले यानि कि नेपाल की सीमा मैंने आपको अभी जस्क बताया कि साथ जिले है पश्चिमी चंपारण है पुर्वी चंपारण है सीता मड़ी है मदबनी है सुपॉल है अररी है और किसंगंज है उत्तर परदेश की सीमा से लगे कटिहार है जारगन से लगे सीमे तो भागलपूर है बांका है जमूई है नवादा और अंगाबाद रोतास और एवन कटिहार है क्लियर आगे बढ़ते हैं छेत्रफल की दृष्टी से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण है सबसे छोटा शभर सबसे उत्री जो की स लोग गया में और बहुद गया में कहते हैं कि यह दोनों एक ही है या फिर नाम ही अलग है बगेर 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 तो मैं आप लोगोर का एक कनफ्यूजन दूर करता हूँ कि गया ऐलग है और बहुत गया अलग है, गया से 16 या 17 किलोमेटर दूर बहुत गया पड़ता है, और बहुत गया क्यूं फेमस है, कभी दियास की क्लास में मिलिएगा, तो मैं बताऊं लुगा, सबसे पश्चिमी जिला कैमूर है, सबसे पूर्वी जिला किशन गंज है, राज्य की समान्य वर्षा का जो मिलिमीटर है, वो 1200 के असपास है, सबसे सरवादिक वर्षावाला जिला किशन गंज है, इसी के साथ ही सबसे कम वर्षावाला जिला, रोताश है और अंगाबाद है, कैमूर है, गया है, सबसे गरम स्थान गया है, समुद्र तट से औसत दूरी, ये है लगभग 53 मीटर, राज्य की कुल जन संख्या जो 2021 के संसस के अराउंड निकल करके आई थी, तो ये कुछ इस तरह है कि 10 करोड 11 के आसपास आप मान करके चलिए, क्यूंकि दोस्तों ये 2011 के ही संसस के साप से, इसी के साथ ही राज्य की कुल जन संख्या के पुरुष अगर 11 मान करके चलते हैं, तो उसमें से 60% जो भाग है, वो पुरुष है, बाकी महिला है, राज्य की कुल जन संख्या में, टोटल 8.6% की जो जन संख्या वो यहाँ पर रहती, कुल राज्य की तरिष्टी से तीसरा स्थान है, राज्य अगर मैं बात करूं जन संख्या पर, तो त दूसरा महरास्टा है, तीसरा विहार है, जन संख्या में दर्शनिय व्रिद्धी, 2001 से लेकर राके 2011, 25.42 देश में छठा नंबर पर आता है, जन संख्या गणत्व, व्यक्ति वर्द, तो ये 1100 देश में पहला स्थान है, डेंसिटी पर, इंडिया भर में पहले आज से 4-5 स साल पहले वेस्ट बंगाल हुआ करता है, अब जो रिकॉर्ड है वो भिहार ने तोड़ दिया है, मतलब कहने का मतलब है कि यहां की जो डेंसिटी है, वो सबसे जादा है, न्यूंतन जन संख्या वाला राज जिला, पहले तो बात करेंगे सबसे जादा है, जो कि शेहरी महा नगर के तोर पर पटना आता है, तो इसमें टोटल 58-59 लाख लोग रहते हैं, इसे के साथ ही सबसे कम जन संख्या वाला राज जिला, तो यह शेखपुरा है, जिसमें अराउंड 6-7 के बीच में लोग रहते हैं, लाख है, सबसे अधिक वरिदी दर वाला जिला, मतलब जहा पर वरिदी हो रही है, पॉपुलेशन की बहुत तेजी से, तो मधेपूरा है, 31.12%, वरिदी वाला सबसे कम जिला, मेरे मुझे बार राज जिला निकल जा रहा है, बट यह जिला है, तो गोपाल गन जाता है, 19.2%, सरवादिक जिला, घनत वाला जिला, मतलब कि सरवादिक ज जिसमें की भवववा है, जो की 488 व्यति वर्द किलोमेटर पर रहते हैं, साक्षर्ता दर लगबग 61.8% है, और 61.8 है, जिसमें की पूरुशों का 70 है, और फिर महिलाओं का 50 है, सरवादिक जिला जिला, तो रहताश है, 73.37, सबसे कम पुर्णिया है, अब बात करेंगे, मे सबसे ज़्यादा पड़े लिके रहतास में है, और सबसे कम पड़े लिके पूर्णिया में है, फिमेल की बात करेंगे, सबसे ज़्यादा रहतास में है, और सबसे कम महिला का जो लिटरेसी है, तो वो सहरसा में है, 41.8% है, लिंग अनुपात, 918 है, सरवादिक लिंग उंगेर है, शिशु लिंगनुपात जीरो से 6 साल के उमर तक के बच्चे है, तो ये 9.35 है, सरवादिक शिशु लिंगनुपात वाला जिला तो ये किशन गंज है, उसी के साथ ही सबसे कम लिंगनुपात वाला जिला वैशाली है, सरवादिक नगरिये जन संख्या वाला जिला तो यह पटना है बिलकुल और सबसे कम शिवहर है क्लियर आगे कुल जन्जंक्या में ग्रामिन जन्जंक्या का प्रतिशत 88.71 है और सरवादिक नगर ये जन्जंक्या प्रतिशत पटना में है और ये सारी चीजें हैं दोस्तों और इसमें से जो जो important होगा वो मैं आपको बता जाओंगा जैसे सबसे जाला सबसे कम हमेशा आते हैं सरवादिक अनुसुद जाती वाला जिला तो गया है और फिर सरवादिक अनुसुद जाती वाला जिला प्रतिशत वाला जिला गया ही है सबसे कम शिवर में है और प्रतिशत वाला ये किशन गंज उभर करके आ जाता है इसी के साथ ही जो अगला कोशन उभर करके आता है कि राजे में उचन आले पटना में है और ये 1916 में स्थापित हुआ था इसी के साथ ही आगे बढ़ते हैं तो जिला कितने हैं तो 38 है अनुमंडल कितने हैं 101 प्रखंड कितने हैं 534 पंचायत कितने हैं 8406 पुली स्टेशन कि इसी के साथ ही राज्य चिन क्या है और राज्य भाषा क्या है सेकेंड राज्य भाषा उर्दू है याद रखियेगा दोस्तों राज्य पक्षी जो है इसका गोरिया है राज्य व्रिक्ष पीपल है राज्य पुष्प गेंदा है जिसको मैरी गोल्ड कहते हैं राज्य मचल मांगूर है मुंगेर से मांगूर याद रखिएगा राज्य पशु बेल है राज्य गीत मेरे भारत के कटहार तुझे शक्षत बंदन भिहार ऐसा कोई गाना है विश्विद्याल है तैईस है और इसमें जो लोग निर्त है ये घोड़वा है कट है धोबिया है तो ये सारी च प्रथम कौन थे तो प्रथम राज्य पाल जय राम दास दौवात राम थे प्रथम मुख्य मंत्री डॉक्टर रिकुशन थे प्रथम मुसलिम राज्य पाल डॉक्टर जाकिर हुसें थे प्रथम मुसलिम राज मुख्य मंत्री अब्दूल गफूर थे प्रथम दलित मुख् इंश्वर परशाद बर्मा बन गया थे प्राथम विदान सभा उपाद्यक्ष यहां पर अब्दुला बारी हुआ करते थे इसे के साथ ही विदान सभा में प्राथम विपक्ष के नेता इसके बांगे हुआ करते थे यह सारी जितने फैक्शुल लेटा है दोस्तों पढ़ते जाएएगा और पढ़ने के साथ ही साथ याद रखिएगा कि जो हमारा बेसिक जो टर्म है बिहार को लेकर कि वो जैसे की फैक्शुल जितने कोशन आते हैं किसका जादा है कौन कम है कहां क्या है कौन पहला कौन आखरी था यह सारी चीज़े अब हमारा जो शुरू होगा व और जल्दी से अगर तयारी करनी है तो दोस्तो इस से बेस्ट आप्शन मैं और सजेस्ट आप लोगों को इस टाइम पर नहीं करने वाला हूँ मुश्किल से अगर देखा जाए तो पंदरा दिन बचाए और पंदरा दिन में साथ आठ दिन इसको लगाई और फिर जैसा होगा वो देखा जाएगा तो चली दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तर तक लिए अपना ख्याल रखिए थैंक्यू आइं जाहें